हरे मटर का दाल बनाने के लिए हम यहाँ पर दो कटोरी हरे मटर ले रहे हैं। इसमें सात आठ लहसुन के कली, तीन चार हरी मिर्च, एक टमाटर और एक प्याज काट करके हम इसमें डाल रहे हैं। इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हल्दी डाल करके एक से डेढ़ गिलास पानी डाल कर डाल देंगे और इसे ढक्कन बंद करके हम इसमें दो सीटी लगा देंगे ताकि मटर अच्छी तरह से गल जाए। कुकर का ढक्कन खोलेंगे, यहाँ पर चेक करेंगे मटर हमारा गल गया है। मटर को हम यहाँ पर आधा मैश कर लेंगे, आधा मटर हमारा प्यूरी बन जाए और आधा मटर खड़ा रहे। यहाँ पर हम घी में फ़ोरन डालेंगे। यहाँ पर हम दो तीन चम्मच घी देंगे। घी में जीरा, लाल मिर्ची, तेजपत्ता और सरसों डालेंगे। इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च क्रश करके डालेंगे। इसे हल्का सा भून लेते हैं और इसके साथ ही इसमें थोड़ा हींग डाल देते हैं। और यहाँ पर हमारे पास में सागा प्याज है तो हम सागा प्याज डाल रहे हैं। अगर आपके पास ये लहसुन है, लहसुन की पत्ती है तो उसे डाल दीजिए। और यहाँ पर एक टमाटर डालेंगे। टमाटर को भी डाल करके अच्छी तरह से भून लेते हैं। और टमाटर गल जाए इसके लिए हम यहाँ पर नमक डालेंगे, क्योंकि पहले नमक हम डाले हुए इसलिए टेस्ट के अकॉर्डिंग ही हम यहाँ पर नमक डालेंगे। और यहाँ पर हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, काश्मीरी मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर डालेंगे। इन सभी को थोड़ा भूनने के बाद में हमारे जो मटर प्यूरी था उसे हम डाल देंगे और इसे करीब लो फ्लेम पर 20 मिनट तक पकाएँगे। और ये हमारा मटर की दाल तैयार हो गया। अब हम इसमें धनिया पत्ता डाल देते हैं। दाल बन के रेडी हो गई। चलिए फटाफट से अभी हम पुलाव बना लेते हैं। यहाँ पर हम दो चम्मच तेल और दो चम्मच घी डालेंगे और यहाँ पर हम जीरा, गुलकी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, तेजपत्ता ये सब डाल करके और उसमें हम कटी हुई एक प्याज डालेंगे, बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। इसे हम भून लेंगे। थोड़ा सा हल्का भूनने के बाद भी हम इसमें कटे हुई पतली पतली गाजर और बीन्स डालेंगे। इसे भी एक मिनट, एक से दो मिनट के लिए इसे हम चला लेते हैं। और इसमें थोड़ा सा ये ड्राई फ्रूट्स में काजू और किशमिश डाल देते हैं। और इसके साथ ही हम यहाँ पर अरवा चावल 20 मिनट से फूलने के लिए रख दिए थे, उसे छान करके और इसमें हम डाल करके दो मिनट के लिए इसे भून लेंगे इसमें। और यहाँ पर हम एक गिलास चावल लिए हैं, तो चावल के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर दो गिलास पानी डालेंगे। और इसमें हम यहाँ पर एक चम्मच नमक और एक चम्मच यहाँ पर हम चीनी डालेंगे और इसे हम लो फ्लेम में एक सीटी लगा देंगे। तो यहाँ पर ये एक सीटी लग गया है।
और इसे गैस, इसके जो गैस बनी हुई है, इसके, इसे जब तक खुद से ना ठंडा हो जाए तब तक हम इसे नहीं खोलेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है, चलिए थोड़ा सा मिर्ची फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर हल्का सा सरसों तेल डाल के मिर्ची फाड़ करके डाल दिए हैं और इसे हल्का भून लेते हैं। इसे भूनने और साथ में ही इसे थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे इसमें और इसे चलाकर निकाल लेते हैं। और ये देखिए इसमें गैस निकल गया और हम चावल देख लेते बिल्कुल ही फरफर चावल बना है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है ये और अच्छी तरह से ये गल भी गया है। तो चलिए हम सर्व करते हैं अब। तो यहाँ पर हम यहाँ पुलाव ले लिए और ये रहा मटर की दाल।